Hello everyone, welcome to JNEET EDUCATION. मैं आपका राहुल भैया एक बार फिर से आप सभी का बहुत ही वेलकम करता हूँ। तो सर आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जो कि Class 9th और 10th के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये Class 9th और 10th का एक मिसलिनियस टॉपिक है, लेकिन काफी इंपॉर्टेंट है। आज हम पढ़ने वाले हैं लॉगरिथम के बारे में, ठीक है। आज 9th और Class 10th में लॉगरिथम के बेसिक के बारे में हम लोग समझते हैं। Class 11th और 12th में उससे और एडवांस में हम लोग बातें करते हैं, जो कि जेईई मेंस और एडवांस के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। ये चैप्टर ऐसा है कि आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो जेईई मेंस और एडवांस तक देखने को आपको मिलेंगे, ठीक है। ये कहीं पर भी मिल जाता है, कहीं पर भी इसकी प्रॉपर्टी यूज होने लगती है, तो इसलिए इस चैप्टर को हमें पढ़ना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब तक हम इस चैप्टर के बारे में जानेंगे नहीं, लॉग के बारे में जानेंगे नहीं, हम जो आने वाले क्वेश्चंस हैं, ठीक है, कहीं पर भी ये क्वेश्चन जो है क्वेश्चन के बीच में घुस जाता है और प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। तो इस वजह से हम क्या करेंगे, पहले लॉग को पढ़ लेते हैं। साथ ही साथ आपका जब एनटीएसई का एग्जाम Class 10th में एनटीएसई का जो एग्जाम होगा उसके लिए भी ये काफी वेटेज रखेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर बन जाता है। तो आइए समझते हैं। सबसे पहले हम लोग आज इंट्रोडक्शन पार्ट को कंप्लीट करेंगे कि LOGARITHMIC होता क्या है। उसके बाद हम इसके प्रॉपर्टीज के बारे में जानेंगे, इससे, अ, इसमें और क्या-क्या प्रॉपर्टीज यूज हो सकती हैं उनके बारे में जानेंगे। देन उसके बाद हम आगे आने वाले वीडियोस में इस LOGARITHMIC चैप्टर के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाले हैं। तो बने रहिएगा हमारे इस चैनल पे, और पसंद आएगा तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और चलते हैं हम अपने वीडियो की तरफ। तो आइए चलिए हम सबसे पहले समझते हैं कि लॉग होता क्या है, ठीक है। लॉग की जब हम डेफिनेशन के बारे में बात करेंगे तो लॉग की डेफिनेशन क्या बोलती है कि if a and b are the real number, ठीक है, रियल नंबर हम जानते हैं क्या होता है, ए और बी अगर रियल नंबर है, ए और बी। अब सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि हम इसको पढ़ते कैसे हैं, ठीक है। सबसे पहले हम इसमें जानते हैं कि हम इसको पढ़ेंगे कैसे। तो ये जो हमें लिखा हुआ है उसको हम पढ़ेंगे कैसे, ध्यान से समझिएगा। Log of b at the base of a, क्या log of b at a base a equal to क्या होगा, सी के इक्वल होगा। तो हम इसे कैसे पढ़ेंगे, log of b at a base a, जो बेस देखिए लॉग के बेस में क्या है, ए लिखा हुआ है। तो हम पहले ऐसे नहीं पढ़ेंगे कि लॉग ऑफ ए पावर में बी, ऐसे नहीं पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे log of b at a base a। तो हमने ये जाना कि हम लॉग को पढ़ते कैसे हैं, तो log of b at a base a ये हमने जान लिया। तो अगर a और b, a और b क्या है, रियल नंबर है, अगर a और b रियल नंबर है तो हम बोल सकते हैं कि log of b at a base a, इसकी वैल्यू c होगी। ये वैल्यू c कब आएगी, ये वैल्यू c कब आएगी, ये वैल्यू c आएगी जब हमें ये जो b है, नंबर है ना, log of b, ये जो हमारा b नंबर है equals to a power c। अगर मैं इसको और अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूं तो मैं क्या बोल सकता हूं कि हम बेस में ऐसी कौन सी पावर, बेस में हमारा बेस क्या है, लॉग का बेस क्या है, ए है, तो हम बेस में ऐसी कौन सी पावर लगाएँ जिसकी वैल्यू क्या बन जाए, बी बन जाए, जिसकी वैल्यू बी बन जाए। नहीं समझ में आया? चलिए हम एक एग्जांपल के आपको बताते हैं, ठीक है। अगर हमें बोला जाए कि बताइए log of four at a base two इसकी वैल्यू क्या होगी, है ना। यहाँ पे तो हमने लिख लिया कि log of b at a base a equals to c हो गया। अब ये c है क्या, इसको हम कैसे फाइंड करेंगे? आपको बोला जाए Class 9th में ऐसा कुछ दे दिया जाए कि log of four at a base two, बताइए इसकी वैल्यू क्या होगी, तो आप अगर इस वीडियो को देखे हैं तो आप तुरंत बता सकते हैं कि कैसे, हम कैसे बताएँगे। हमें देखना है बेस को, हमें क्या देखना है, बेस में। तो बेस में क्या लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है। तो हम बेस में ऐसी कौन सी पावर लगाएँ, हम बेस में ऐसी कौन सी पावर लगाएँ कि जिसकी वैल्यू फोर बन जाए, जिसकी वैल्यू फोर बन जाए। ध्यान से समझिएगा, हम क्या करेंगे, हम, हम बेस में, हमारे पास बेस कितना है, टू है, तो बेस में ऐसे कौन सी पावर लगा दें जिसका रिजल्ट क्या आ जाए, फोर आ जाए। बताइए, बताइए। तो बेस में अगर हम पावर टू लगा दें, अगर बेस में हमारे पास बेस क्या है, टू है, इसकी पावर अगर हम टू लगा दें तो उसका रिजल्ट क्या आएगा, फोर बन जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ बताइए, log of four at a base two, इसका रिजल्ट क्या बनेगा, टू बन जाएगा। एग्री करते हैं क्या सभी लोग? समझ में आया क्या, समझ में आया क्या ये आपको? यही हमारा स्टार्टिंग है। हमें बोला जाएगा कि एकदम बेसिक अगर बोला जाए कि log of four at a base two, एकदम बेसिक है लॉग का, ठीक है। इसकी वैल्यू अगर आपको नहीं पता है तो आप ये समझिए कि आपको बेस ही नहीं पता है, लॉग के बारे में कुछ पता ही नहीं है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर ये बनता है, ठीक है। क्लियर हो गई बात? अच्छा, अब ये तो हमने जान लिया कि log of four at a base two equals to कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। एक ये सेकंड वाला क्वेश्चन है, इसको बताइए कौन सा, इसका आंसर क्या आएगा, log of thousand divide by ten. अगर मैं बोल दूं आपको एक क्वेश्चन दे दूं, छोटा सा क्वेश्चन दे दूं कि log of ten at a base ten, log of thousand at a base ten, बताइए इसकी वैल्यू क्या होगी। तो आप तुरंत वहाँ पे दिमाग लगाएँगे। दिमाग क्या लाएँगे, दिमाग लगाएँगे कि हमें देखना है बेस को, हमें किसको देखना है, बेस को देखना है। बताइए बेस हमने लिख लिया, अब बेस में ऐसी कौन सी पावर हम लगा दे जिसका रिजल्ट थाउजेंड बन जाए। बताइए बेस में हम ऐसी कौन सा पावर लगा दे जिसका रिजल्ट क्या बन जाए, थाउजेंड बन जाए। तो हम जानते हैं कि अगर हम टेन की पावर थ्री करते हैं तो वो क्या बन जाता है, थाउजेंड बन जाता है। टेन पावर अगर हम थ्री करेंगे तो वो क्या बन जाएगा, थाउजेंड बन जाएगा। तो इसका फाइनल आंसर कितना बनेगा, थ्री बन जाएगा।
समझ में आ रही है बात? बता दीजिए, थर्ड वाले का बता दीजिए तो, थर्ड वाले का बता दीजिए तो क्या होगा। अब थर्ड वाले में लिखा हुआ है log of under root three at a base three. क्या लिखा है? Log of under root three at a base three. Comment section में कमेंट कीजिए, बताइए इसका आंसर क्या बनने वाला है। लॉग, इस लॉग का आंसर क्या बनने वाला है, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, बताइए। हमें क्या करना है, हमें तो भैया बेस से मतलब है, हमें तो क्या करना है, बेस को उठाना है और उसमें ऐसी कौन सी पावर हम ऐड कर दें जिससे क्या बन जाए, रूट थ्री बन जाए। बता दीजिए कौन सी पावर हम ऐड कर देंगे। इसमें अगर मैं हाफ ऐड कर दूं, क्या कर दूं, हाफ को पावर यहाँ पे ऐड कर दें, मतलब थ्री में पावर अगर हम हाफ लिख दें वैल्यू थ्री होती है। हाँ सर बिल्कुल सही बोल रहे हो, हाफ अगर हम यहाँ पे ऐड पावर में लगा देंगे तो उसकी वैल्यू रूट थ्री बन जाएगी। तो बता दीजिए इसका आंसर क्या बन जा रहा है, हाफ बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, इसकी वैल्यू हाफ आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी। ये एकदम बेसिक में हम चल रहे हैं, बहुत ही धीरे धीरे बातें समझ रहे हैं, ठीक है, समझ रहे हैं। हर एक देखिए, हर एक एग्जाम्पल से आपको कुछ नया चीज समझ में आ रहा होगा, हर एक एग्जाम्पल से। क्लियर है? चलिए बता दीजिए फोर्थ नंबर का, फोर्थ नंबर का तो बता दीजिए। फोर्थ नंबर में हमें क्या करना है, फिर से वही पावर, हमें बेस को उठाना है और बेस में हमें ऐसे कौन सी पावर हम ऐड कर दें जिससे उसका रिजल्ट क्या बन जाए, वन बाई एट बन जाए। बता दीजिए तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए तो इसका रिजल्ट क्या आएगा बताइए। वन बाई एट, हम टू में ऐसी कौन सी पावर लगा दें कि उसकी वैल्यू जो हो जाए वो वन बाई एट आ जाए, बता दीजिए। तो अगर मेरे दिमाग में ऐसा समझ में आ रहा है कि अगर मैं माइनस थ्री लगा दूं, टू की पावर अगर मैं माइनस थ्री लगा दूं तो क्या उसका रिजल्ट वन बाई एट आता है, बताइए क्या उसका रिजल्ट वन बाई एट आता है? हाँ सर बिल्कुल एकदम सही बोल रहे हो। तो इसकी वैल्यू क्या बन जाएगी, माइनस थ्री बन जाएगी, इसकी वैल्यू माइनस थ्री बन जाएगी। समझ में आ रहा है? ठीक है, ये एकदम अभी हम बेस में बात कर रहे हैं। बता दीजिए तो चलिए लास्ट वाला बता दीजिए एक बार, तो लास्ट वाला बता दीजिए तो लास्ट वाला क्या हो जाएगा, अगर हम बेस की बात करें हमारे पास है वन बाई फोर, बेस की बात करें हमारे पास क्या है वन बाई फोर है। इसमें बता दीजिए तो, इसमें बता दीजिए तो इसमें क्या आएगा, इसमें बता दीजिए तो इसका आंसर क्या आएगा। ये हमारे पास अगर हम हमारे पास बेस है, बेस में हम कौन सा पावर ऐड करें कि उसकी वैल्यू कितनी आ जाए, 16 आ जाए। ये आपका होमवर्क है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे और इसका आंसर बताएंगे हमें, इसका आंसर हमें बताएंगे। क्लियर है, समझ में आया? तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, लॉग को डिफाइन कर सकते हैं। एक और बात, एक और बात ध्यान से समझिएगा कि ये वैल्यू तभी डिफाइंड होगी, ये हमने जो लिखा है कि log of b at a base a equals to c, if a b equals to a power c, ये तभी डिफाइंड होगा, सेटिस्फाइड होगा कब? जब, ध्यान से समझिएगा, जब हमारा लॉग वाला जो नंबर है, ये लॉग वाला जो नंबर है, इसको हम नंबर बोलते हैं और इसको बेस बोलते हैं। तो लॉग ऑफ बी, जो हमारा ये बी है वो हमेशा क्या होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। हमेशा याद रखेंगे जो लॉग वाला नंबर है वो हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। बेस जो है, जो हमारा बेस है, बेस क्या है बताइए? यहाँ पे बेस हमारा ए है, ए हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, बेस हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, नंबर हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। ये कंडीशन है, तभी हमारा लॉग का फंक्शन डिफाइंड होगा, लॉग फंक्शन डिफाइंड होगा। और साथ ही साथ क्या हमेशा याद रखेंगे कि ये जो हमारा a है, बेस है, वो कभी भी वन इक्वल नहीं होगा, वन से बड़ा होगा, वन से क्या होगा? बड़ा होगा। A कभी भी वन के इक्वल नहीं हो सकता। अगर ये a one के इक्वल हो गया तो नॉट डिफाइंड, ये डिफाइंड ही नहीं है, ये परिभाषित ही नहीं है। समझ में आया क्या कि अगर लॉग को हमें डिफाइन करना है तो हमें b की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए, a हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए और a की वैल्यू कभी भी वन के इक्वल नहीं होनी चाहिए। समझ में आ गया क्या? बता दीजिए। ये हमारा हो गया डेफिनेशन पार्ट कंप्लीट। हमारा क्या डेफिनेशन पार्ट हमने जान लिया कि अगर लॉग में कोई भी वैल्यू लिखी है तो उससे हम क्या बोल सकते हैं, उससे हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, उसको हम कैसे आंसर उसका रिजल्ट ला सकते हैं। समझ में आया? क्लियर हो गई बात? समझ में आया कि नहीं आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम जब आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे some important facts about the logarithmic. ठीक है, कुछ फैक्ट्स होते हैं LOGARITHMIC के जिससे आपको जानना, आपको समझना काफी इंपॉर्टेंट होता है। चलिए हम उसको समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट है कि अगर हमें दिया हुआ है log of n at a base a, ध्यान से समझिएगा, log of n at a base a is real. Log of n at a base a ये रियल कब होगा? ये रियल कब होगा? जब हमारा n जो है, जब ही हमारा नंबर n है वो पॉजिटिव होगा। जब हमारा नंबर n पॉजिटिव होगा तो उसे हम बोलेंगे कि वो क्या है, ये पूरा log of n at a base a real है। क्या है? रियल है। दूसरा पॉइंट है log of n at a base a is imaginary. Log of n at a base a is imaginary if a if n, n क्या होगा? जब क्या होगा? निगेटिव। जब n निगेटिव हो जाएगा तो इस पूरे फंक्शन को, इस पूरे लॉग को हम log of n at a base a को क्या बोल देंगे? निगेटिव बोल देंगे, मतलब इमेजिनरी बोल सकते हैं। इसको हम क्या बोल सकते हैं? इमेजिनरी बोल सकते हैं। ठीक है, log of n at a base a real कब होगा? जब n is greater than zero, and log of n at a base a imaginary कब होगा? जब a लेस देन जीरो होगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं और हमने अलग हमारे नेक्स्ट फैक्ट की तरफ बढ़ते हैं। अगर log of n at a base a zero हो जाए, मतलब क्या, n की वैल्यू अगर जीरो बन जाए, अगर हमारा ये जो n है log of n होता था, यहाँ पे जीरो बन जाए और बेस हमारा a है, तो ये हमेशा क्या होगा, नॉट डिफाइंड होगा, इसकी वैल्यू डिफाइंड नहीं होगी। कब? जब n अगर जीरो बन जाएगा तो वो हमारा log of n at a base a defined नहीं होगा, इसे हम परिभाषित, इसका हम डेफिनेशन नहीं दे सकते। समझ में आया? कब समझ में, क्या क्या समझ में आया? तीन चीजें हमने देखा कि log of n at a base a real कब होगा, जब n पॉजिटिव होगा, log of n at a base a imaginary कब होगा, जब n नेगेटिव होगा, और अगर n की वैल्यू जीरो हो जा रही है तो नॉट डिफाइंड होगा। क्लियर हो गई बात? चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में समझते हैं कि log of one at a base a, कभी भी हमारे पास में अगर नंबर n की जगह, कहां पर ये जो हमारा n है इसकी जगह वन लिखा हो, क्या लिखा हो, वन लिखा हो और बेस कुछ भी हो, बस बेस क्या नहीं होना चाहिए, वन नहीं होना चाहिए। बेस जो है अगर वन से बड़ा या फिर जीरो से वन के बीच में है, वन नहीं है भाई, वन नहीं है तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी, जीरो के इक्वल होगी, उसकी वैल्यू हमेशा जीरो के इक्वल होगी। हमने क्या समझा, हमने समझा कि अगर लॉग ऑफ वन दिया हुआ है और बेस वन नहीं है, अगर बेस की वैल्यू वन हो जाती है तो ये भी नॉट डिफाइंड हो जाएगा, लेकिन बेस अगर जीरो से बड़ा है, सॉरी बेस जो है वो वन से बड़ा है या फिर जीरो से वन के बीच में कुछ भी नंबर है तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी, जीरो हो जाएगी। समझ में आया? नेक्स्ट एक और ये हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है उसको हम ध्यान से समझते हैं कि log of a at a base a equals to one होता है। क्या होता है? Log of a at a base a, मतलब अगर मैं एक एग्जांपल लूं कि log of ten at a base ten, इसकी वैल्यू हमेशा क्या बन जाएगी, वन बन जाया करेगी। ठीक है, अगर हमारा नंबर और बेस दोनों सेम होगा तो उसकी वैल्यू हमेशा लॉग में क्या बनेगी, वन बन जाएगी, उसकी वैल्यू हमेशा लॉग में वन बन जाएगी। ये तो हो गई आम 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 जिंदगी। ये क्या है, हमारी आम जिंदगी है। इसको तो आप लोग आराम से बता देंगे, इसको तो आप लोग आराम से बता देंगे, लेकिन मेंटोस जिंदगी क्या होगी कि अगर जिस दिन आपने वन की जगह, जिस दिन आपने वन की जगह log of ten at a base ten लिखना चालू कर दिया, उस समय आप समझिएगा आपकी जिंदगी जो है वो मेंटोस जिंदगी चल रही है। समझ में आया? उल्टा चलना, उल्टा चलना मतलब log of ten at a base ten equals to one, तो मैक्सिमम लोग समझ ही जाते हैं, लेकिन इस वन को कभी-कभी हमारे पास ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, वहां वन की जगह हमें क्या लिखना पड़ता है, log of ten at a base ten. जरूरी नहीं है टेन ही हो, कुछ भी हो, लेकिन बस नंबर और हमारा जो बेस है वो सेम होना चाहिए। क्लियर हो रही है बात? उस कंडीशन, उस क्वेश्चन की कंडीशन के हिसाब से हमें वन की जगह इतना लिखना पड़ सकता है। तो आपको दोनों चीजें याद रखनी है कि log of ten at a base ten ये वन होता है, या फिर वन की वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं, log of a at a base a.
समझ में आया क्या, बताइए, कोई डाउट तो नहीं है? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे हम बढ़ते हैं। फिर यहाँ पे हम देखते हैं एक और हमारे पास इंपॉर्टेंट फैक्ट देखने को मिल रहा है, जो कि है अगर ए पार में log of x at a base a लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? ए पार में log of x at a base a लिखा हुआ है, तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या बनेगी, x बन जाया करेगी। एक एग्जांपल से हम चलिए समझते हैं कि अगर हमारे पास क्या लिखा हुआ है, हमारे पास लिखा हुआ है five log of five log of six at a base five, क्या लिखा हुआ है? फाइव पार में, फाइव पार में log of six at a base five। अब देखिए यहाँ पे बेस और ये हमारा जो नंबर है बेस और जिसमें हम लोग ने पावर लगाया है लॉग में, अगर ये दोनों सेम होते हैं तो उसकी वैल्यू क्या बन जाती है, सिक्स के इक्वल हो जाएगी, मतलब एक्स के इक्वल हो जाएगी। ध्यान से समझिएगा, अगर a power log of x at a base a, जो ए की पावर है जिसमें हमने लॉग की पावर लगाई है ए, और यहाँ का जो बेस है वो दोनों सेम है, तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या हो जाएगी, नंबर के इक्वल हो जाएगी, एक्स के इक्वल हो जाएगी। काफी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हमने देखा, काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट को हमने यहाँ पर जाना। तीनों फैक्ट काफी इंपॉर्टेंट है। Log of one at a base a equals to zero होता है, log of a at a base a equals to क्या होता है हमारा वन हो जाता है, और ए पावर में log of x at a base a हमेशा क्या देता है, एक्स देता है। समझ में आ रहा है? चलिए इसमें इसके अलावा जितना हम यहाँ पे प्रॉपर्टी हम लोग यहाँ पे फैक्ट पढ़ लेंगे, इसके अलावा आपको कुछ देखने की जरूरत नहीं है, इसमें हमने सारी चीजें इंक्लूड की हुई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हमें लिखा हुआ है कि log of x1 at a base a equals to log of x2 at a base a, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि ये जो x1 है वो x2 के इक्वल है, x1 और x2 के इक्वल है। कंडीशन क्या होनी चाहिए, इसका बेस जो है वो सेम होना चाहिए। अगर बेस अलग अलग है तो हम ये नहीं बोल सकते कि x1 equals to x2 होगा, लेकिन अगर log of x1 at a base a, base हमारा अगर दोनों में सेम है तो हम ये बोल सकते हैं कि x1 इस कंडीशन में दोनों के इक्वल है तो x1 equals to x2 होगा। समझ में आ रही बात? इस ये ऐसी कंडीशन भी हम लोग लगाएँगे, हम लोग को सारी कंडीशन पता होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे हम बढ़ेंगे और देखेंगे कि अगर जो हमारा बेस है, लॉग का जो बेस है, उसकी वैल्यू वन से ग्रेटर हो रही है, उसकी वैल्यू वन नहीं आ रही है, वन कभी भी हो ही नहीं सकता, उसकी वैल्यू वन से ग्रेटर आ रही है। कब? If a is greater than one and x is greater than y, और x की वैल्यू y से बड़ी है, x की वैल्यू y से बड़ी है, तब हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि log of x at a base a is greater than log of y at a base a।
समझ में आया क्या? कौन सी कंडीशन? इस कंडीशन के लिए कि अगर a is greater than one है और x is greater than y है, तब हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि log of x at a base a is greater than log of y at a base a होगा। लेकिन, लेकिन अब देखिए, अगर a की वैल्यू 0 से 1 के बीच में आ रही है, अगर a की वैल्यू 0 से 1 के बीच में, यहाँ पे क्या था, 1 से ग्रेटर था ना, यहाँ पे है a की वैल्यू अगर 0 से 1 के बीच में आ रही है और अगर x is greater than y है, तब देखिए यहाँ पे log of x at a base a is less than, क्या बन गया ये, लेस देन हो गया, और इसमें क्या बन गया था, ग्रेटर का ग्रेटर ही रहा था। तो कंडीशन क्या है, अगर a की वैल्यू 1 से ग्रेटर है तो उस कंडीशन में x, अगर x and x जो है ग्रेटर है y से, तो उस कंडीशन में log of x at a base a greater होगा log of y at a base a से। लेकिन, लेकिन अगर a की वैल्यू 0 से 1 के बीच में है और बोला जाए कि x is greater than y, तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, log of x at a base a is less than, is less than log of y at a base a हो जाएगा। क्लियर हो गई बात, समझ में आया, दोनों के बीच में डिफरेंस समझ में आया, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये हमारा फैक्ट था, इसको हमने कंप्लीट कर दिया। नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारे लॉज ऑफ LOGARITHMIC की। नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से लॉ होते हैं, कौन-कौन से रूल्स होते हैं LOGARITHMIC में। चलिए हम उसको समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए सबसे पहले हम देख रहे हैं कि किसके किसके लिए ये वैलिड हो सकता है कि अगर x हमारा ग्रेटर हो, मतलब x पॉजिटिव हो, y पॉजिटिव हो, a पॉजिटिव हो, ठीक है, x हमारा नंबर है, y नंबर हो सकता है, y नंबर हो सकता है, मतलब सारे पॉजिटिव होने चाहिए। A हमारा बेस है, वो भी हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, और हम जानते हैं कि a की वैल्यू कभी भी 1 नहीं हो सकती, तो वो कंडीशन भी सेटिस्फाइड हो रही है। अगर ये कंडीशन पूरी सेटिस्फाइड हो रही है तब हम यहाँ पे बोल सकते हैं हमारा पहला रूल बोलता है कि log of x y, अगर log of x y ये क्या है, मल्टीप्लाई में है, दो नंबर दो नंबर x और y अगर मल्टीप्लाई में है जिसका बेस a है, तो उसे हम ऐसा लिख सकते हैं कि log of x at a base a plus log of y at a base a, log of x at, at a base a plus log of y at a base a हम बोल सकते हैं। ये प्रॉपर्टी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कहीं पर भी, कहीं पर भी यूज हो जाती है, कहीं पर जहां पर भी लॉग के अगर प्रॉपर्टी देखेंगे तो ये जो प्रॉपर्टीज हैं वो बाहर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये आपको, आप अगर मैथ्स को सॉल्व कर रहे हैं तो आपको ये कहीं ना कहीं, कभी ना कभी और मैक्सिमम टाइम में आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो इससे आप कभी भी भाग नहीं सकते, इसको तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। अगर ये नहीं पढ़ेंगे तो आप पूरा क्वेश्चन तो सॉल्व कर लेंगे, लेकिन जहां पे लॉग आएगा वहां पर आप क्या रह जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। वहां पर अगर आपको ये प्रॉपर्टी ही नहीं पता है फिर आपको आगे प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे। अब भाई जब क्वेश्चन हमारे पास है तो उसका फाइनल आंसर ही तो हमारा रिजल्ट होगा कि बीच में, बीच में अगर आपने छोड़ दिया, लॉ की वजह से आपने छोड़ दिया, तो उसका आंसर आ पाएगा क्या? नहीं आ पाएगा। तो हम जब क्वेश्चन को सॉल्व ही नहीं कर पाएंगे, उसका फाइनल आंसर ही नहीं दे पाएंगे, तो क्या मतलब मैथ्स पढ़ने का, क्या मतलब, ठीक है।
तो लॉग हमें जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए, ये हमने जान लिया कि अगर दो नंबर लॉग में है जिसका बेस ए है, ए कुछ भी हो सकता है, बस वन नहीं हो सकता, बाकी कुछ भी हो सकता है, ठीक है, नेगेटिव भी नहीं हो सकता, ए नेगेटिव भी नहीं हो सकता और वन नहीं हो सकता, बाकी कुछ भी हो सकता है। ए की वैल्यू जीरो से वन के बीच में हो सकती है, वन नहीं हो सकती, वन से फिर बड़ी हो सकती है। समझ में आ गया? समझ में आया? तो इस कंडीशन के हिसाब से अगर log ऑफ एक्स वाई है, log ऑफ एक्स वाई है, तो उसको हम log of x plus log of y बोल सकते हैं। ये हमारी क्या हो गई, आम जिंदगी हो गई। हमको, हमने हमने बोला log of x y equals to log of x plus log of y, लेकिन अब मेंटोस जिंदगी में हमें क्या करना है, उल्टा चलना है। तो अगर ऐसे लिखा हुआ है कि log of x at a base a plus log of y at a base a, तो इसको हम ऐसा भी लिखने की हिम्मत रख सकते हैं, क्या, log of x y at a base a. समझ में आ रहा है? ठीक है, तो ऐसा नहीं रहेगा कि हमेशा ऐसे एक सीधा ही चलना पड़ेगा, हमेशा उस कभी-कभी हमें टेढ़ा भी चलना पड़ता है, हमें उल्टा भी चलना पड़ता है। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो हम दोनों के लिए प्रिपेयर रहेंगे, दोनों के लिए हम तैयार रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि अगर log of x y, x divide by y दिया हुआ है, क्या हुआ, क्या दिया हुआ है, x डिवाइड बाई y दिया हुआ है, तो इसे हम लिख सकते हैं log of x at a base a minus log of y at a base a। यहां पर जब मल्टीप्लाई था तो प्लस आया, ऐसे याद रख लो, जब मल्टीप्लाई था तो प्लस आया, जब डिवीजन में आया तो माइनस में आ गया, जब डिवीजन में आया तो क्या हो गया, माइनस में आ गया। समझ में आया क्या? चलिए आगे बढ़ते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए log of x power n, x में पावर n है ना, पूरे में पावर नहीं है, ऐसे नहीं लिखा हुआ है ना, ऐसे नहीं लिखा हुआ है भाई, क्या लिखा हुआ है वह, ऐसे लिखा हुआ है, मतलब x में पावर n लिखा हुआ है, x की पावर n है, ठीक है, होल पावर नहीं है n, x की पावर n है। तो जब भी आपको x की पावर log के साथ में x की पावर n दिखेगी, अब x कुछ भी हो सकता है, n कुछ भी हो सकता है, ये हमारा स्टैंडर्ड है, इसको हम समझेंगे और इसी स्टैंडर्ड को हम अपने आने वाले क्वेश्चंस में यूज करेंगे। ठीक है, तो log of x at a base a, sorry log of x power n at a base a, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ये जो हमारा पावर में रहता है n, इसको हम साइड में लिख लेते हैं, इसको हमने साइड में लिख लिया और ये किस में रहेगा, मल्टीप्लाई में रहेगा, किस में रहेगा, मल्टीप्लाई में। तो n into log of x at a base a हो जाएगा। तो ये हमारी क्या हो गई, आम जिंदगी। अब इसको हम उल्टा भी लिख सकते हैं, क्या कि अगर n into log of x at a base a लिखा हुआ है तो इसको हम log of x at a base, log of x power n at a base लिखने की हिम्मत रखेंगे। समझ में आया? ठीक हो गया, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं, अगर log of x at a base a लिखा हुआ है तो इसकी वैल्यू इक्वल होगी one divide by log of a at a base x।
यहाँ पे देखिए नंबर क्या है, x है और बेस क्या है, a है। लेकिन मैं इसको उल्टा करूँगा, अगर रेसिप्रोकल कर दूँगा तो one divide by log of a, अब a number बन गया और x क्या बन गया, बेस हो गया। ये सारी प्रॉपर्टी आपको क्वेश्चन जब हम सॉल्व करेंगे ना तो उसमें बहुत यूज होने वाला है। समझ में आया? सारी प्रॉपर्टी का आपको एक एक करके याद रखना है। चलिए देखिए, अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि log of x at power a power n, log of x at a base, at a base a power n, at a base a power n। तो याद रखिएगा जब भी हमारा बेस में पावर होगी, बेस में क्या होगी, पावर, मतलब a में पावर लगी होगी, a हमारा बेस है, इसमें पावर लगी है, ये जो n है, तो ये n, ये n किसमें होगा, डिवीजन, मतलब वन डिवाइड बाई n के साथ मल्टीप्लाई होगा, वन डिवाइड बाई एन के साथ मल्टीप्लाई होगा log of x at a base a। और यहाँ पर हमने क्या पढ़ा था, यहाँ पर हमने पढ़ा था कि अगर नंबर में पावर हो, ध्यान से समझिएगा, अगर इस नंबर में log of x power a, देखिए ध्यान से समझिए, log of x at a base a, यहाँ पर x हम क्या बोलेंगे, नंबर बोलेंगे, और एक इसके क्या बोलेंगे, बेस को बोलेंगे। तो जब भी नंबर में पावर लगी होगी तो इस पावर को हम यहाँ पे ले आएँगे, इस पावर को हमने यहाँ पे ले आया और डायरेक्ट n लिख दिया, n के साथ ये log x at a base a multiply हो गया। लेकिन जब आप देख रहे हैं कि बेस में जो पावर है, बेस की अगर पावर हो जाती है तो इस पावर n को, इस n को हम कैसे लिखेंगे, इस n को हम यहाँ पे लाएँगे और वन बाई एन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। दोनों में अंतर समझिएगा, दोनों में अंतर समझिएगा। ये देखिए, अगर नंबर में पावर n है तो इसको हमने n into log of x at a base a लिखा, और अगर बेस की पावर n है, ये बेस में पावर n है, तो उसको हम लिखेंगे one by n into log of x at a base a. Clear हुआ, समझ में आया? दोनों में डिफरेंस समझ में आया कि नहीं आया? आया। अब इन दोनों का डिफरेंस हम यहाँ पर एक ही बार में देख लेते हैं। कैसे कि अगर log of x power m है और at a base a power n है, तो ये वाला m बताइए, m यहाँ पे मल्टीप्लाई हुआ और ये वाला n किसमें होगा, वन बाई एन के फॉर्म में आएगा, वन बाई एन, तो इसको हम m by n into log of x at a base a लिख सकते हैं क्या? बताइए, एक एग्जांपल लेता हूं मैं, log of, हाँ, log of x square, log of x square at a base a power three, at a base a power three। तो बताइए इसको हम क्या लिख सकते हैं, इस टू डिवाइड बाई क्या लिखेंगे, three, two divide by three log of x at a base a। बताइए समझ में आया, क्लियर हो गई बात? बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ही, जितना यहाँ पर एक एक वर्ड लिखा हुआ है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कुछ भी फालतू का नहीं लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम बढ़ते हैं तो बेसिक बेस चेनिंग फॉर्मूला हम देखेंगे। बेस चेनिंग फॉर्मूला, अब ये क्या होता है? ये होता है कि अगर हमारे पास है log of x at a base a, ये ऐसा हमें बनाना पड़ेगा। हमें अब आने वाले जो क्वेश्चंस होंगे उनको सॉल्व करने के लिए हमें चेनिंग रूल लगाना पड़ेगा। तो log of x at a base a, इसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं। इसको हम इक्वल करके कैसे लिख सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। Log of x at a base b, यहाँ पे हमने b को ऐड किया है, एडिशनल b है, यहाँ पे b क्या है, एडिशनल बेस जो है वो एडिशनल है, ठीक है। तो देखिएगा log ऑफ x, यहाँ पे x नंबर है और पावर क्या है आपका, बेस क्या है, a है। तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं कि log of x at a base b into log of b at a base a into log of b at a base a। तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, log of x at a base a के इक्वल हो जाएगी। समझ में आया, क्लियर हो गई बात की नहीं, बताइए। अगर अब ध्यान से देखिएगा, मैं एक एग्जांपल लेता हूं। हमें लिखना है log of 32 at a base 12, log of 32 at a base 12। बताइए इसको हम कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं log of 32, ये वाला नंबर यहीं पर रहेगा, यहाँ पे आ जाएगा 16, हमने b ऐड किया है, एडिशनल b है, इनटू log ऑफ 16, ये b हमने जो बेस में लगाया था उसको अब यहाँ पे नंबर में लगाएंगे, और हमारा बेस यहाँ के लिए बेस कितना है, 12 है, तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल होगी, ये बन जाएगा log of 32 at a base a। कभी-कभी ऐसे हमें देखना चाहिए, चेक करना पड़ेगा, कब क्वेश्चन आएगा ना तो उसको मैं अच्छे से देखेंगे। देखिए कि ये देखिए क्रॉस हो रहा है, ये दोनों क्या है, सेम है। अगर ये दोनों सेम है और मल्टीप्लाई में है तो हम लिख सकते हैं direct log of 32 at a base 12, log of 32 at a base 12। हमें क्या देखना है, ये देखो क्रॉस दिख रहा है, दोनों सेम आ रहा है, तो हम लिख सकते हैं, और मल्टीप्लाई में होना चाहिए, प्लस और माइनस में नहीं काम चलेगा, मल्टीप्लाई में होना चाहिए, log of 32 at a base 12 हम लिख सकते हैं इसको। क्वेश्चन आएंगे ना, बहुत अच्छे समझेंगे, ठीक है। क्लियर हो गई बात, बताइए समझ में आया, कोई डाउट? अब आगे बढ़िए, ये हमारा चेनिंग रूल हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अगर x में power log of y at a base a लिखा हुआ है, x में power log of y at a base a है, तो इसको हम इक्वल कर सकते हैं, क्या इक्वल कर सकते हैं, y at y power log of x at a base a। देखो घुमा दिया, यहाँ पे x था, यहाँ पे y था, तो हमने क्या कर दिया, y को यहाँ पे ले आए, x को यहाँ पे ले आए, ये हमारा y बन गया और ये हमारा x बन गया। तो ऐसा हम क्रियाक्रम कर सकते हैं, ऐसा हम क्रियाक्रम कर सकते हैं, x log of x power log of y at a base a, इसको हम लिख सकते हैं y log of x at a base a लिखा जा सकता है। समझ में आ रहा है, ये देखिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अगर log of क्या लिखा हुआ है, log of b at a base a लिखा हुआ है, log of b at a base a, इसको हम लिख सकते हैं log of b divide by log of a। बहुत important, log of b divide by log of a। इसका एग्जांपल देखें, अगर log of five at a base two लिखा हुआ है तो मैं इसको लिख सकता हूँ log of five divide by log of two, और यहाँ पे कुछ भी दूसरा हम बेस लगा सकते हैं टेन का, लेकिन दोनों बेस सेम होना चाहिए, लेकिन दोनों बेस सेम होना चाहिए। क्वेश्चन के हिसाब से हम यहाँ पे बेस लगाएँगे, क्वेश्चन के हिसाब से कुछ भी लगाएँगे, जो भी लगाएँगे वो log of b at a base a है तो हम उसको लिख सकते हैं log of b divide by log of a लिख सकते हैं। क्लियर हो गया, समझ में आया। अब हम देखते हैं कुछ additional important properties, additional important properties. हमने एपीजीपी पढ़ लिया, हमने एपीजीपी एचपी पढ़ लिया है। तो देखिए अगर ये कंडीशन आए कि ए बी सी किसमें है, जीपी में है, ए बी सी अगर जीपी में है तो log of x at a base a comma log of x at a base b comma log of x at a base b at a base c किसमें होगा, एचपी में होगा। क्या कौन सी कंडीशन, अगर ए बी और सी जीपी में है, ये हमें पहले से पता है कि ए बी सी जीपी में है, तो log of x at a base a, log of x at a base a comma log of x at a base b comma log of x at a base c HP में होंगे। और अगर a b c in GP में है, ये हमारा जीपी में है, तो log of a at a base x comma log of b at a base x comma log of c at a base x, ये किसमें होगा, एपी में होगा। किसमें होगा ये, एपी में होगा। तो ये हमारे क्या थे, basic important properties, fact, introduction, definition, सारी चीजें। क्लियर हो गई बात। यहां से हम बोल सकते हैं कि जो बेसिक ऑफ LOGARITHMIC है वो कंप्लीट होता है, बेसिक ऑफ LOGARITHMIC का इंट्रोडक्शन पार्ट कंप्लीट हो जाता है। इसके आगे हमें इससे अलावा हमें कुछ नहीं पढ़ने की जरूरत है बेसिक में, नाइन्थ और टेंथ और साथ ही साथ एनटीएसई के एग्जाम के लिए। ठीक है, अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। हमारे आगे आने वाले videos में हम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, काफी मजा आने वाला है। ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो रहेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस रहेंगे, आपको मजा आएगा क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। ठीक है, तो बिल्कुल आप उस वीडियो को, अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि इसी वीडियो में हमारा सारा इंट्रोडक्शन पार्ट है, सारी चीजें हमने यहाँ पर क्लियर की हुई हैं। ठीक है, तो मिलते हैं हम अपने लॉग की प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हमारे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।